Hi Everyone, I'm Shweta and Welcome back to my channel Style Corner by Shweta तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसी home remedy जो कि आपके पुराने से तो दार्ट दपे है पिम्पल्स के निशान है उनको दूर करेंगे कितना भी पुराना आपके निशान हो उन सब को रिमूव कर देंगी 895% लोगों में के साथ प्रॉब्लम होती है कि उनको मुहासय फिम्पल्स रहते हैं और अगर वो ठीक हो भी जाते है तो वो उसके निशान छोड़ जाते है जिसके कारण बहुत ही चैरा बेकाल लगता है हमारी स्कीन बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है आज मैं आपके साथ ऐसी डो होम रेमेडी शेयर करूंगे जिनके रिजल्ट आपको बहुत ही तेखने को मिलेंगे इनको बनाना भी बहुत ही ज्यादा इजी है और यह आपके चैरे पे बहुत ही अच्छे से वर्क करेंगी बहुत ही एफेक्टिव है वन वीड के अंदर आप प्रेस कर देना जिससे आपको मेरी आने वाली वीडियो के नाटिफिकेशन मिल सके तो आप जले जली से वीडियो स्टार करते है तो यहां मैंने सबसे पहले एक प्लेट ले लिए इसमें हम अपनी होम रेमेडी इतियार करेंगे उसके लिए में ले रही हूं वन टेबल जुम civ होता है वह बहुत ही जлагे है करता है श 소फ्र स्मूध पनाता है और उसको प्रतार करता है और लिए अच्छ आ मौसरायजर होने के साथ एंटिसेप्टीक भी होता है जिससे देखी जो skin related जितनी भी problem होती है उन सब को ही solve करता है अगर आपकी skin पे dark dabbay है तो यह उन सब को remove करता है बहुत ही जल्दी इससरा effect होता है शयद को skin के लिए तो यहां पर हमें eight टेबल स्पून शयद लेना है honey लेना है और इससे हलदी में ज़िद मोद्य मिंट्स करना बंचिता तरीके में इसतरी तर επι करना है जाद पर देख रहे करना है इससारी करना आप कि इस तरीके से आपकोर लैंट आयों टमैटा आपको एक टमाटर लेना है और उससे बीच में से इस तरीके से कॉत करना है तो टमाटर भी के लिए बहुत ज़ाँ अच्छा हुता है बहुत इफेक्टिव होता है क्योंकि आपकी जो मात्तरा में होता है फेस पे या फिर कहीं पे भी मुहासों के निशान हैं, दाग दबों के निशान हैं, उस जगे को अच्छे से क्लीन कर लें, एक फेश वाश की हैट से अपने पूरे फेस को अच्छे से दो लें, फिर आपको टमाटर लेना है, जो हमने पेस्ट रैडी किया है, उसमें इस तरी होता है, आपकी स्किन को फेर बनाएगा, थोड़ा अच्छे से प्रैस करके इसे लगवाना है, जिससे जो पल्प है, वो भी इसको साथ में जो रेमेडी हम यूस कर रहे हैं, उसके साथ ये पल्प भी निखले, तो इस तरीके से आपको थोड़ा प्रैस करके लगवाना है, एंड राइस 5-10 मिनट आपको इससे अच्छे से अपने फेस पे स्ट्रब करना है, बहुत ही अच्छे से इसे डिप करके अच्छे से स्ट्रब करना है, क्योंकि इसमें जो लाइको पिन होता है, वो काफी हेल्प करता है दाग डबब को रिमूव करने पे, और फिर 5-10 बनाने के लिए, सबसे पहले हमें चाहिए एक खाली बाउल, मैंने यहां पे एक प्लेट ले लिए और एक क्रपूर की टिक्की ले लिए, क्रपूर इजीली सबके ड्र में अविलेबल हो जाता है, क्योंकि पूजा में डेली में काम आने वाली चीज है, तो ग्राइस फिर क क्रपूर का हमें पाउडर एडी करना है, इसकी आप किसी चमषकी लिए МУЗЫКА पाउडर इसका रेडी कर सकते हैं बिल्कुल एक बारिट जो है पाउडर चाहिए हमें तो क्वपूर स्कीन के लिए बहुत ही इफेक्टिव होता है यह ओईली स्कीन वालों के लिए पाउडर इसकीन के लिए बहुत ही अच्छा होता है सब जानता है जो किसी भी तरह के दाख डब्बे होता है किसी भी तरह के जले के निशान होता है या फिर कितने भी पुराने निशान हो उन सब को रिमूव करता है तो आप आपको इसमें क्रपूर मिट्स करना है तो आप द करने के बाद आपके जहां पे भी ढग-दब्वे हो रहा है आपके फेस पे उसको अच्छे कीक्तिल करना है और बिल्कूल बी यो हमने रादि कीया है हम पे अधे हात नहीं है ड़ना है आपको कोटन की है केवल तीन बार मतलब एक वीट में आपको तीन बार ही लगाना है दो दिन में एक बार और लगाने के बाद आपको 15-20 मिनट ऐसे चोड़ देना है और फिर उसके बाद आप इसे वाश कर सकते हैं गरम पानी की हैल्प से या फिर नॉर्मल पानी जो भी हाता है उसकी है से यह बहुत effective remedy है आपको एक बार में इसका फरक नजर आने लग जाएगा आपको मेरा वीडियो पसंद आया और वीडियो पसंद आया तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना और मेरी वीडियो को लाइक करना मात भूनना मुझे comment box में comment करके जरूर बताना क आपके लिए कितना effective रहा तो अब मैं आपसे मिलूंगी next वीडियो में तब तक के लिए bye guys